सागर के कोतवाली थाना इलाके में उस समय हड़कम्प मच गया जब अचाना के एक मकान में आग लग गई दूआ उठने के बाद लोगों को इस बात की जानकारी लगी थी हैरानी की बात ये है कि घर में बाहर से ताला लगा हुआ था इसके बाद आसपास के लोगों ने आग बुझाने की कोशिस की बहीं घर में रखे हुए घरेलू गय सेलेंडर को बहां से निकाल कर पासी तालाब में फीक दिया था इस आग जनी की घटना में ग्रस्ती का सारा सामान जल कर खाक हो गया बताया जा रहा है कि ये पूरी घटना पुर्व्याव इलाके के रानी पुरा बमना घाट के पास हुई फिल्हाल आग लगने का करण शौर्ट सरकिट बताया गया है जानकारी के मताबिक जिस घर में आग लगी वो मोहन रैकवार का है जो उस दोरान घर पर मौजूद नहीं थे जब लोगों ने आग लगी हुई देखी तो खुदी इसे बुझाने की कोशिस करते हुए ताला तोड़कार अंदर पहुचे साथी फायर ब्रिगेट के अलावा कोत वाली थाना पुलिस को सूचना दी किसी तरह से आग पर काबू पाया जा सका लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी और पूरा सामान जल गया था पीडित मोहन रैकबार का कहना है कि पता नहीं घर में आग कैसे लगी उन्हें करीब पांच लाख रुपे का नुक्सान हुआ है फिलाल पुलिस ने इस पूरे मामले को जाच में लिया है तो किया से लग गई आगी तो पूरा सामान जित्ता गरश्टी का सब जल गया पूरा आगी वाले कमरा में राका तो पूरा सामान जल गया है कुछ पैसी मैं से भी जल रहे है पैसी मैं से भी जल गया है यह पैसी मैं से भी जल गया है जिजुशन बचारी सामाइटी में जिए बची जूक कियाने अच्छों निबागी ठीक झाल झाल होटल दा ग्रेंट पालेस, लुक्च्वरी डीलक्स रूम, फील दा कमफर्ट, इंडोर दोर्माट्री हॉल, पैंक्वेट हॉल, कॉन्फरेंस हॉल, विशाल पार्किंग एरिया, स्वाधिस्ट खाने का आनन्द लीजे, प्योर वेज फैमिली रेस्टोरेंट के साथ, सीसी टीवी से सुरक्षित कैंपस, हमारा पता है, होटल दा ग्रेंट पैलेस, साहिवाटिका के पास, होपाल रोट, सागर, मद्द प्रदेश